तो नमस्कार दोस्तों, फिलहाल मैं ग्राम चौड़ी टाण में आया हुआ हूं और बाबा जी आए हुए हैं दो ठो बहुत दूर से। तो चलिए, एक बाबा जी कहाँ से आए बाबा आप लोग?
हम लोग हरिहर क्षेत्र सोनपुर से आए हैं।
आप लोग हरिहर क्षेत्र सोनपुर, मतलब बिहार में जो सोनपुर पड़ता है जहाँ मेला लगता है, यहीं से आए हुए हैं बाबा।
हाँ। हाँ।
तो बाबा थोड़ा आप सामने आ जाइए बाबा, आप भी अपना चेहरा दिखाइए। और चलिए बाबा, तो आप हमारे दर्शक जो आपका वीडियो वगैरह जो देखेंगे, हाँ, तो थोड़ा उनको कुछ बताइए कि आप लोग कैसे कहाँ रहते हैं और कितना दिन पहले वहाँ से चले और कहाँ तक का सफ़र है आपका, यात्रा है।
हाँ। हाँ हाँ। माने आज हम लोग चले हैं आ, हम लोग गंगा सागर तक जाएंगे।
हाँ, यहाँ आइए ना, आइए ना, आइए थोड़ा आ जाइए, चेहरा चेहरा भी चेहरा भी दिखाइए ना बाबा।
ठीक है।
अरे शर्मा रहे हैं बाबा, थोड़ा देखिए देखिए बाबा।
हाँ हाँ। हाँ, हम लोग आज आए हैं समझे आ, हम लोग चलेंगे आपको ए, कपिल देव आश्रम।
अच्छा, हाँ,
ओ, ओ डामिल हावड़ा रोड में है बंगाल में।
कपिल आश्रम कहाँ है बाबा? अच्छा, बंगाल में, पश्चिम बंगाल में, डायमंड हार्बर रोड,
हाँ हाँ। हम लोग चौदह जनवरी को नहाएंगे पर हाँ और पंद्रह जनवरी को हम लोग वापस फिर मठ पर।
गंगा जी में। अच्छा,
अच्छा बाबा वहाँ का बताइए अब अद्भुत वहाँ का क्या स्थिति है नहीं है।
तो मतलब
वहाँ का एगो बताइए कि वहाँ हम लोग अभी तक गए नहीं हैं।
अच्छा है मेला लगता है बहुत अच्छा। वहाँ आइए कार्तिक महीना में मेला लगता है।
कहाँ पर बाबा?
ये सोनपुर।
अच्छा, सोनपुर में। आप लोग पूरा मैंने पूरा साल वहीं रहते हैं।
हाँ।
तो मतलब क्या है वो, मतलब मठ मठ है ना?
मठ है हनुमान जी का मंदिर है।
अच्छा, तो कितना मतलब साधु संत रहते हैं कम से कम?
माने हम लोग तो चार पांच साधु वहाँ रहते हैं।
मात्र चार पाँच?
माँ चार पाँच।
अच्छा
और जो मठ बोल रहे हैं सोनपुर में वो वहाँ बहुत अच्छा सात दस बारह भी साधु रहते हैं समझे?
अच्छा अच्छा, सोनपुर में।
सोनपुर मेला में जो मठ है।
अच्छा, तो वहाँ जो सोनपुर का जो मेला होता है वो कौन सा महीना में लगता है बाबा?
हाँ। कार्तिक महीना।
कार्तिक महीना में ना?
हाँ।
ये तो पूरा ऑल ओवर इंडिया उसका वर्ल्ड में इसको फेमस है,
वर्ल्ड पूरा हाँ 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 वर्ल्ड में फेमस है। वो मेला विदेश तक भी मेला ऊपर हाँ सोनपुर हाँ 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 आगे हाँ वहाँ।
फेमस है। हाँ, हम लोग गए सोनपुर तक गए, ट्रेन से ही गए, मुजफ्फरपुर के आगे मुजफ्फरपुर, वो उस उस रास्ते से हम लोग नेपाल भी गए हुए हैं।
हाँ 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 गए होंगे।
चलिए, तो और सब बताइए कुछ।
हाँ और अच्छा ही है। हम लोग थोड़ा यात्रा में निकले हैं कुछ आप लोग के गांव का सेवा हुआ लेते अपना।
तो र, तो जिस नहीं, बहुत ज़रूरी है, ठीक है बाबा।
हाँ चलिए ना।
लेकिन एक बताइए, कब निकले थे आप सोनपुर से?
माने हम लोग आज तीन रोज चार रोज हो गया सोनपुर से निकले हुए।
तो ट्रेन के ज़रिए आए, उसके बाद इधर कहाँ लोकल से इधर फिर गांव-गांव में?
हाँ हाँ ट्रेन के जरिए। नहीं गांव गांव में बस से आते हैं समझे वहीं।
अच्छा
हाँ अभी एक दो रोज में झिरखुंडी है वहाँ एक दो चेला है उसके पास रहना है।
तो चेला कैसे बनता है बाबा?
माने ठकुरी उखरी जैसे आप आए भक्त आए तो आप से हमको दर्शन हो गया तो यही आप चेला हैं और क्या है।
हाँ, अच्छा, ओ अच्छा अच्छा।
हाँ।
नहीं, जो लोग बोलते हैं कि चेला कोई बनाता, कोई बच्चा उच्चा,
वो ये कान फूकने वाला चेला बनता है।
मतलब कान,
माने जैसे आपका ये थी।
गुरुमुख बोलता है।
अच्छा अच्छा।
आ जैसे आप हमको दर्शन हुए, हम से साधु महात्मा आदमी हैं, तो आपको हम चेले न कहेंगे और क्या कह
हाँ। हाँ। नहीं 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 नहीं, जैसे एक तो होता है ना बाबा, जैसे कोई नया लड़का अचानक जब किसी साधु महात्मा के रूप में चल जाता है, बहुत परिवार बाल बच्चा छोड़ छाड़ के, समझ रहे हैं?
नहीं। हाँ, वो सब मठ का मालिक होता है, वो सब वो सब रहता है।
अच्छा।
धरिए जे गोरखपुर, गोरखपुर मठ है योगी जी का, मोदी जी योगी जी का, तो वो सब मठ पर रहता है।
अच्छा। अच्छा। हाँ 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 हाँ।
हम लोग संस्कारी साधु हैं, समझे?
अच्छा, संस्कारी मतलब?
माने जैसे हम लोग जन्मे का संन्यास है, शंकर का चेला है, हम लोग गिरी बाबा है, समझे ना?
अच्छा अच्छा अच्छा।
तो उसी में हम लोग कुछ आप लोग का चुन पुन के लिए अपना प्रस्थान करते हैं। और हम क्या कह सकते हैं आपको, खूब बने रहिए, खूब आपका दरबार बाबू भरा रहे, सब जय जयकार हो।
नहीं नहीं बाबा, बहुत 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 अच्छा बाबा, एक सवाल और पूछना चाहता हूँ आपसे।
बोलिए बोलिए।
आ, जैसे आप लोग वहाँ से निकले, अब सीधा डायमंड हार्बर जाइएगा, ये मैंने चौदह जनवरी के अंदर आप लोग चल जाइएगा, उसके बाद वहाँ गंगा स्नान कीजिएगा, उसके बाद फिर वापस चले आइएगा।
हाँ चल जाएंगे। हाँ हाँ हाँ, उसके बाद उधर बड़ा बड़ा बाजार में एक दो चेला है।
अच्छा, कलकत्ता में।
हाँ, कलकत्ता में, उसके पास जाएंगे।
अच्छा, तो बाबा एक चीज़ और बताइए, जैसे आप मंदिर में रहते हैं, आपका घर द्वार माँ बाप जो भी?
हाँ, सब है, सब है, बिना माँ बाप का कोई हुआ नहीं। जो भी कुछ है, जितना बड़ा साधु हो, बिना माँ बाप का कोई आया नहीं धरती।
अच्छा। नहीं तो उन लोगों के पास आप जाते हैं
हाँ, उन लोग से मिलते हैं।
साल में एक आध दो बार?
हाँ, साल में वैसे हम लोग जहाँ रहते हैं वहाँ भी मठ मालिक है, तो सब लोग मठ में जाना आना, साधु न जाएगा साधु का मठ में, दूसरा कौन जाएगा, समझे?
हाँ हाँ हाँ। हाँ।
तो हम लोग जाते आते हैं।
अच्छा चलिए बाबा।
और इससे बढ़ के और हम लोग क्या कह सकते हैं।
नहीं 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 ठीक है। नहीं वही पूछ रहे थे कि जैसे मेरा कहने का मतलब, मैं बहुत साधु वगैरह से मिलता हूँ, तो मैं एक लास्ट सवाल ज़रूर सबसे पूछता हूँ।
हाँ जी,
क्या पूछता हूँ कि बाबा आपने जो साधु का रूप ले लिए, साधु बन गए, संत बन गए, तो आप शादीशुदा हैं या मैंने कुंवारे में ही?
पूछिए। नहीं, हम देखिए, हम आपसे झूठ नहीं बोलेंगे, झूठ बोलना महापाप होता है।
ठीक है बाबा। अच्छा।
देखिए, भगवान शंकर का शादी हुआ था, हाँ,
हाँ हाँ ज़रूरी है। और भगवान का अगर शादी नहीं करता तो?
आ श्री राम जी का हुआ था। तो अगर हम लोग किए हैं तो हम लोग संस्कारी साधु हैं। आपसे कहें नहीं जे हम लोग मठ मठिया का मालिक है, बनता है, कुछ भी है, मठे पर रहते हैं। आ हम लोग का शादी विवाह हुआ है, हम लोग आपसे झूठ नहीं बोलेंगे गुरुदेव, ये हम लोग का नहीं हुआ है।
चलिए ठीक।
आ हम लोग चलते हैं यात्रा पर, फिर हम लोग यहाँ यात्रा से अपना आपस चला जाएंगे।
कुछ सेवा कर दीजिए आप।
हाँ, इसमें कुछ आपका मदद बनता है तो हो सकता है,
ज़रूर ज़रूर बाबा ज़रूर।
हाँ कुछ सेवा करिए।
समझे?
तो दोस्तों ये बाबा जी हैं जिनसे मिलें और आप लोग को भी सुनाएं और दिखाएं, तो बहुत अच्छी बात है। बाबा हम लोग को जैसे ये हमारे जो हिंदू धर्म की जो परंपरा है जो चलते आया है शुरू से, जो साधु महात्मा जो हमारे हिंदू धर्म में जो बहुत ही मान मर्यादा से सबको इज्जत दिया जाता है, तो इस इज्जत के लिए ही हम लोग भी बाबा जी को थोड़ा रोकें, कुछ कुछ जानकारियाँ लिए और जो आप लोग जानकारी को आप लोग को दिखा रहा हूँ और आप लोग समझ सकते हैं और सुन भी सकते हैं। तो बाबा एक बाबा जी बैठे हुए हैं, वो थोड़ा थके हुए हैं, लग रहा है बहुत दूर से आए हुए थे तो पैदल पैदल थक गए हैं। तो बाबा जी ने कुछ नहीं बताया, लेकिन एक बाबा जी हैं जो बहुत ही मतलब हस्त मुस्त मतलब हैं थोड़ा तगड़े, तो उन्होंने अच्छा जवाब भी दिया जो आप लोग सुने भी बहुत अच्छा लगा जानकर। तो चलिए बाबा ठीक है, बहुत खुशी हुई आपसे और फिर मिलेंगे अगर यदि मिला तो।
जय हिंद जय हिंद, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम।
चलिए चलिए बाबा, तो धन्यवाद दोस्तों।
राम भक्त हनुमान गौरी शंकर
अगर यदि वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जय माता दी, जय भोलेनाथ।
सीताराम, जय माता जी, जय भोला।